प्रेंट्स में तपारा तो चलिए दो कलर में डुजईन बना लेते हैं बहुत ही सुंदर बनने वाला और आसानी से ये design बना लेंगे, आगे मैं आपको step by step बताऊंगे कि किस तरह से आपने ये design बनाना है, तो बच्चों के बड़ों के किसी भी sweater में आप इसको डाल सकते हैं, cap में डाल सकते हैं, बहुत ही सुंदर बन के आता है, तो चलिए बनाते हैं और step by step सीखते हैं इसको की कैसे बनाना ह के लिए हमें सबसे पहले border के बास सीधी तरफ से हमने चार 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 फंदे प्लस करते जाना है, और last में एक फंदा आना चीए, तो यहां मेरे पास 33 फंदे हैं, 33 फंदे हैं, 32 फंदों में 4-4 बार ये 8 बार design आएगा, और एक फंदा मैंने extra रखा हुआ है, तो design की हो भी आपके पास कलर दूसरा है, वो आप border के बाद लगाएंगे, तो सबसे पहली सलाई देख लीजिए कि कैसे बनेगी हमारी black कलर है, तो सबसे पहली देखिए सलाई हम निकान लेंगे, सबसे पहला फंदा हम black बनाएंगे, देखें डिजाइन की पहली सलाई है, यह black बन आपने गांट लगा ली, अब अगले तीन फंदे आपने उतार लेने हैं, और यह देखिए, आपने एक black और तीन यह उतारें, तो यह चार फंदे होगे, बस इसी को आपने बार बार continue करना है, फिर एक black और तीन उतार लेंगे, तो चार यही चार चार करते जाना है, एक black इस तरह से हमारी पहली सलाई है, तो यहां से लेकर यहां तक चार फंदे होगे, चार यहां तक चार यहां तक चार यह चार तो लास्ट में एक फंदा आ जाएगा, black, आप देखिए डिजाइन की दूसरी सलाई, दूसरी सलाई में हमने पहला फंदा उतार लेना है, और पिंक बना तीन हमारे ब्लैक एक हमने उतार लेना है और तीन ब्लैक बस यही करते हैं जाना लास्ट तक एक पिंक उतार लेंगे और तीन ब्लैक बनाएंगे तो देखिए हमारी दूसरी सलाई में भी हमारे complete हो गई दूसरी सलाई में हमारा starting में भी black दो आए और एक pink तीन black एक pink तीन black और last में भी दो black आए तो बराबर फंदे चल रहे हैं अब देखिए तीसरी सलाई तीसरी सलाई में हमने क्या करना है पूरी सलाई हमने पहला उतार लेंगे और ये पूरी सलाई हमने black black बना लेनी है पूरी सीधी सलाई हमने black black color की बना लेनी है ये तीसरी रो है इसको हम इस तरह से पूरी black black बना के complete कर लेंगे सीधा सीधा बुनते जाना इसको तो देखें तीसरी सलाई हमारी सीधी सीधी बना के complete कर ली black से अब चोती सलाई भी हमने सेम उल्टा उल्टा बना लेना है चोती सलाई में भी सेम कुछ नहीं करना इसको भी हम इस तरह से पहला फंदा उतार के बाकी पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे तो इसको भी मैं उल्टा उल्टा बना के complete कर लोगी तो देखिए हमने चोथी सलाई भी complete कर लिए चार सलाईया बनने के बाद अब देखिए हम 5 मी सलाई बनाएंगे उसमें हम color change करेंगे हर चार के बाद जब भी पांचमी सलाई आएगी तो हमें क्या करेंगे अब हम पिंक कलर लगाएंगे सेम उसी तरीक्य से करेंगे जैसे हमने पहली सलाई डिजैन की की पहला पिंक बनाएंगे और तीन फंदे उतार लेंगे अब हमारा पिंक कलर चलेगा तो एक pink बनाया और तीन हमारे उतार लिए अब यह पूरी रो मैं ऐसे करूंगी तीन black उतार लूँगी और एक बना लूँगी तो देखिए last में भी हमने तीन black उतार लिए और एक last का pink बना लिए सेम वही तरीका आया जो हमने पहले लिए कि यह बस color change कर दिया अब वही करेंगे एक pink में से हमने एक pink उतारा और दूसरा pink बनाया दो pink बना लिए आप देखिए एक black उतरेगा तीन pink बनेंगे अब पूरी रो में आपके एक black उतरेगा और तीन pink बनेंगे एक black उतार लिया तीन उल्टे उल्टे pink बनाके complete कर लो यह पूरी सलाई देखिए लास्ट में अब हमारी छेमी सलाई में भी हमारे दो यह देखिए दो हमारे pink की यहां गए और दो starting में आए है बाकी एक black तीन pink एक black तीन pink यही करते जाना बस दो last में और दो starting में पिंक पिंक आएंगे अब यह पूरी रो हमने pink की सीधी सीधी बना लेनी है तो पूरी रो हमने अब जो हमारी सातमी रो है इसको हम पूरी को सीधा सीधा बना लेंगे और उल्टी तरब से इसको उल्टा उल्टा बना लेंगे आठमी रो को तो ये हमारी आठ सलाईयों का डिजाइन completely हो जाएगा तो मैं इसको सीधी पूरी सलाई सीधी बना लूंगी और ऊल्टी बनाके complete करके आपको दिखाती हूँ तो देखे, मेरी आठमी सलाई ऊल्टी-उल्टी बनाके मैंने complete कर लिये यह हमारी 8 सलाइयों का डिजाइन बनके complete होगे और दोनों colour हमारे लगे, आप क्या करेंगे हम फिर पहली सलाइय से black color अब 9 सलाइय में वही करेंगे जो हमने पहली सलाइय में किया, एक black 3 को उतार लेंगे पिंक को एक black 3, तो तो इस तरह से आप करते जाएंगे तो आपका design इस तरह से बन के त्यार हो जाएगा तो बार-बार आप आट राट से लाईया complete करेंगे तो इस तरह से आपका design आएगा आप इसी तरह से continue करते जाएंगे जाले फ्रेंट्स बनाईए और वीडियो को लाइक, share, channel को subscribe जरूर कर लिए अगर आपको यह डिजैन पसांद आता हो तो चलिए ले लेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद थैंक यू